हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आई होप आप अच्छे ही होंगे आपने मेरा थमलेल देखी लिया होगा कि आज हम क्या करने वाले हैं हम हाइलाइटर बनाएंगे वो भी घर में अगर आपके पास अचानक हाइलाइटर खतम हो गया हो आपको कहीं जाना है हाइलाइटर नहीं है आपके पास अगर आप हाइलाइटर बनाना चाते हैं तो आप घर में ही बना सकते हैं क्योंकि हाइलाइटर भी आज कल काफी महंगे हैं जैसे ये देखे मेरा एक हाइलाइटर palette है काफी सुन्दर palette है यह देखिए सारे highlighters है 20 shades है कितने अच्छे color है यह देखिए shimmery color है सारे के सारे अगर आपके पास अचानक highlighter खतम हो जाए तो आप highlighter कैसे बना सकते हैं वो मैं आपको आज बताऊंगी तो आपको उसके लिए सबसे पहले चाहिए एक eyeshadow palette जैसे ये मेरा eyeshadow palette है पराना है काफी मैंने use किया हुआ है ये देखिये इसमें eyeshadow के ऐसे colors हैं shimmery हमेशा eyeshadow shimmer color का ही लीजिया highlighter बढने के लिए क्योंकि highlighter में थोड़ी सी glow होती है इसलिए आपको shimmer आला eyeshadow चाहिए तो ये देखिए मेरा palette है इसमें ये सारे shimri color है इससे भी highlighter बन सकता है white color और इससे भी बन सकता है आप इससे भी बना सकते है आप ब्रॉंजर भी बना सकते है इससे अपना तो उसके लिए कहमें चाहिए aloe vera gel आप अगर आपके पास कोई moisturizer है आप उससे भी बना सकते हैं लेक इतना color effect नहीं आता है क्योंकि उसका base color cream और white होता है जिससे हमारे eyeshadow का color थोड़ा सा light हो जाता है इससे color effect बहुत अच्छा आता है तो इसके लिए मैं आपको कोई भी आप अपना छोटा सा container ले लीजिए मैं ये खाली lens kit ले रही हूं आप क्यूंकि इसमें मैं थोड़ी quantity बन थोड़ी मतलब sorry मेरी Punjabi बीच में आ जाती है कम quantity quantity बनाए तो उससे क्या होगा एक तो बहुत जल्दी लग जाएगा और आप अलगलग color के अपने highlighters बना सकती हैं तो मैं सबसे पहले अपना aloe vera gel लूँगी इसमें थोड़ा सा ओके अगर और उसके बाद आप अपने palette का कोई भी color यूज़ कर सकते हैं जैसे यह देखिए मैं इसमें ये yellow shade यूज़ करके दिखाती हूं क्योंकि मैं yellow shade ज्यादा eyeshadow के लिए यूज़ नहीं करती हूं ये देखिए मैं कम ही है मैं brown shade ज्यादा यूज़ करती हूं तो मैं यहां से आपको ये eye shadow इसमें डाल कर दिखाते हूं ये देखिए friends मैंने इसमें yellow color का yellow color का eyeshadow डाल दिया है ये थोड़ा सशिम्री है ये मैंने एक pin लिया है जूड़ा pin है जिससे मैं इसे mix करूंगी आप किसी भी चीज़ से mix कर सकते हैं इसे अच्छे से mix कर लीजिए कि वह अच्छी तरह से mix हो जाए yellow vera gel में yellow vera gel हमारे skin के लिए भी अच्छी है कोई भी bad effect नहीं करेगी हमारे skin के लिए ये देखिए mix हो रहा है yellow vera gel में जो color का आप eyeshadow डालेंगे वह exact वही color आएगा आपके moisturizer में वह color नहीं आएगा आप कहीं से भी yellow vera gel buy कर सकते हैं आज कल छोटी packing में भी yellow vera gel मिल जाता है तो आप वह भी buy करके अपना अपना घर में खुद का highlighter बना लीजिए अगर आपके पास कोई खाली palette है तो आप उसमें ऐसे जैसे ये palette ऐसे कोई आपके पास खाली palette हो आप उसमें ऐसे बना बना कर अलग अलग color के highlighter रख सकते हैं तो ये देखिए हमारा highlighter त्यार हो गया है कि इतना अच्छा color effect आ रहा है अब मैं आपको इसे यूज़ करके दिखाती हूँ ये देखिए मैं ने लिया ये देखिए आपको इसकी shine ही दिख रही होगी कितनी shine हो रही है आप अपनी चिक्स पे अगर इसे use करेंगे आपको मुझे देखिए कितनी shine ये वाला hand मेरा देखिए simple है और इसमें देखिए कितनी shine हो रही है आपको color नहीं दिखेगा ये light golden color effect आ रहा है actually camera में नहीं दिख रहा है आपको इसकी shine ही दिख रही होगी क्योंकि ये highlighter बन चुका है आप इस तरह अपना घर में highlighter बना सकते हैं कोई भी color का अपने eye shadow palette से जैसे ये मैंने बनाया है इस तरह अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like जरूर करें आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो एक तो like बनता है friends और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो please मेरे चैनल को subscribe कीजिए आज की लिए इतना ही फिर मिलेंगे see you friends बाई